दोस्तों, अभी दो दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि भाई उत्तर प्रदेश के संस्कृत विद्यालयों में मानदेय पर शिक्षकों की भर्ती होनी है। भाई उत्तर प्रदेश के एक ज़िले के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, पूरी जानकारी आ गई है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जैसे ही किसी ज़िले का नोटिफिकेशन जारी होगा आपको सबसे पहले अपडेट प्रोवाइड करा दूंगा। तो उत्तर प्रदेश के एक ज़िले के लिए नोटिफिकेशन आ गया है। अब उस नोटिफिकेशन को मैं आपको बारीकी से दिखाऊंगा, समझाऊंगा बिल्कुल बारीकी से, फॉर्म भरने से लेकर भेजने तक की पूरी प्रक्रिया आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। क्या रहने वाली है शैक्षिक योग्यता, क्या रहेगा मानदेय, कितने पद हैं, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराऊंगा। तो दोस्तों वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड तक पूरा वीडियो देखिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट कर लीजिए ताकि इस तरह की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, लेकिन कोशिश करूंगा कि आपको हर पॉइंट बारीकी से समझा ले जाऊं। चलिए अब लोग चलते हैं सीधे नोटिफिकेशन की तरफ और जानते हैं कि भाई क्या पूरी अपडेट है, क्या पूरी मामला है, पूरा समझ लेते हैं। तो आपको नोटिफिकेशन की कॉपी दिख रही होगी स्क्रीन पर, मैंने फुल करके स्क्रीन पर दिखा दी जूम करके। यहां पर आपको दिख रहा होगा ये जो आई है भर्ती संस्कृत विद्यालय के लिए, यह हापुड़ डिस्ट्रिक्ट में आई है, ठीक है। और 30/5/2023 यानी कि आज ही ये नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। कार्यालय जिला विद्यालय निरीक्षक हापुड़ की तरफ से ये नोटिफिकेशन आज ही रिलीज किया गया है। आपको दिख रहा होगा यहाँ पर विज्ञापन दे रखा है, विज्ञापन, ठीक है, और विज्ञापन संख्या भी दे रखी है कि भाई विज्ञापन संख्या कितनी है। अब देखिए यहां पर किस स्तर पर भर्ती हो रही है, ठीक है, संस्कृत विद्यालय में किस स्तर पर, उत्तर माध्यमा स्तर पर अध्यापक पद हेतु, ठीक है। उत्तर प्रदेश में संचालित सहायता प्राप्त संस्कृत माध्यमिक विद्यालयों में शैक्षिक सत्र 2023-24 और 24-25 यानी कि दो साल के लिए ग्रीष्म अवकाश की अवधि को छोड़कर, यानी कि जो गर्मी की छुट्टी होती है उसको छोड़कर, अथवा नियमित चयनित शिक्षक के आने तक, यानी कि या तो दो साल तक या फिर अगर कोई नियमित शिक्षक आ जाता है तो फिर ये जो संविदा पर शिक्षक रखे जा रहे हैं इनको हटा दिया जाएगा। पहले जो भी हो, नितांत अस्थायी रूप से मानदेय पर, ठीक है, मानदेय पर रखे जा रहे हैं शिक्षकों की व्यवस्था के संबंध में शासनादेश संख्या दे रखी है 17 मई 2023 एवं दूसरी शासनादेश संख्या दे रखी है 24 जुलाई 2021 के द्वारा। तो 24 जुलाई 2021 का जो शासनादेश है वो वीडियो के आखिर में मैं आपको दिखाऊंगा कि भाई क्या आपकी शैक्षिक योग्यता है, किस आधार पर मेरिट बननी है आपकी, वो मैं आपको आखिर में दिखाऊंगा। पहले इस वाले नोटिफिकेशन को आपको पूरा समझा लो, ठीक है। तो 24 जुलाई 2021 वाला शासनादेश देखना भी आपके लिए बहुत जरूरी है, इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। अगर आप इन पदों पर अप्लाई कर रहे हैं तो वीडियो अगर स्किप कर दिया ना तो मजा ही नहीं आने वाला, फिर आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। देखिए यहाँ पर इन्होंने दे रखा है जनपद एवं मंडल का नाम हापुड़ जनपद है और मेरठ मंडल में लगता है हापुड़, ठीक है। ये यहाँ पर होनी है भर्ती। अब मानदेय कितना है? पंद्रह हजार रुपए आपको दिया जाएगा मानदेय, ठीक है। पंद्रह हजार रुपए प्रति महीना आपको मानदेय दिया जाएगा। आगे देखिए आयु, आयु आपकी 21 वर्ष पूर्ण होनी चाहिए, यानी कि 21 साल से कम वाले इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। और आयु की गणना जो है वो नोटिफिकेशन के रिलीज होने की डेट से हो गई, यानी कि 30 मई 2023 के आधार पर आपकी आयु की गणना की जाएगी, ठीक है। बारीकी से देखिएगा, मैं बहुत ध्यान से समझा रहा हूं। आवेदन पत्र प्राप्त करने की अंतिम तिथि यहां पर जो दी है ये गलत है, ये मिसप्रिंट हो गई है। आवेदन पत्र प्राप्त करने की जो अंतिम तिथि है वो गलत यहाँ पर हो गई है प्रिंट। आवेदन पत्र जो प्राप्त करने की अंतिम तिथि है वह 19 जून 2023, ठीक है। कितनी है? उन्नीस छः दो हज़ार तेईस। तो ये मिसप्रिंट हो गई, इसको मैं काट देता हूँ। 19, ठीक है, छः दो हज़ार तेईस। तो ये है आपकी आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि, यानी 19 जून तक आप आवेदन इसमें कर सकते हैं, ठीक है। अगला देख लीजिए आगे क्या लिखा हुआ है इसमें। आगे देखिए, आगे शैक्षिक योग्यता, शैक्षिक योग्यता क्या रहने वाली है वो विनियमावली 2009 में वर्णित दे रखी है। और जो शैक्षिक योग्यता है वो 2000 जो 21 वाला आदेश है, 24 जुलाई 2021 वाला, उसमें दे रखी है। मैं आपको दिखाऊंगा, आप देखते रहिए, ठीक है। शैक्षिक अर्हता की तिथि विज्ञापन प्रकाशित होने की तिथि मानी जाएगी, यानी कि आपका 30 मई 2023 तक आपका वो शैक्षिक जो अर्हता मानी गई है वो पूरी होनी चाहिए, ठीक है। अगले देखिए चयन प्रक्रिया क्या रहने वाली है। चयन प्रक्रिया वो मैं आपको बताऊंगा अभी, जो मैं आपको दिखाऊंगा। शर्तें जो हैं 24 जुलाई 2023 वाले में दी गई हैं। व्यवस्था के अनुसार एक अभ्यर्थी द्वारा पांच विद्यालयों में शिक्षक के चयन हेतु आवेदन कर सकते हैं। तो आप एक साथ पांच आवेदन कर सकते हैं, पांच विद्यालयों में आप इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं, क्लियर कर दिया गया। आरक्षण देखिए, आरक्षण तो आपको पता ही है यार, आरक्षण के बारे में समझाने की जरूरत तो है नहीं। आगे देखिए पदों का विवरण, सबसे मेन बात कि भाई कितने पद जो हैं वो यहाँ पर हैं। तो विद्यालय का नाम देख लीजिए, श्री चंडी संस्कृत माध्यमिक विद्यालय हापुड़। इस विद्यालय में कितने पद हैं? तीन पद हैं, तीन आए पद, ठीक है। उत्तर माध्यमिक स्तर के आधार पर, ठीक है, दो स्तर होते हैं, ठीक है। ये दूसरा स्तर है जो उत्तर माध्यमिक स्तर है। इसमें आधुनिक विषय गणित के लिए एक आ गया पद, ठीक है, एक शिक्षक की भर्ती है। इसके अलावा हिंदी के लिए भी एक शिक्षक की भर्ती और व्याकरण के लिए भी एक भर्ती, यहाँ पर एक पद जो है वो है, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर नीचे की तरफ जब आप आएंगे तो यहाँ पर आपको जानकारी दे रखी है आगे आवेदन शुल्क के बारे में। आवेदन शुल्क कितना रहने वाला है?
जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं या पिछड़ा वर्ग के हैं, उनको ढाई सौ रुपए का बैंक ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा। और जो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के हैं या अनुसूचित जाति के हैं, उनको डेढ़ सौ रुपए का बनवाना पड़ेगा। अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थी को लिए सौ रुपए का, ठीक है, सौ रुपए का बैंक ड्राफ्ट बनवाना है अथवा रेखांकित पोस्टल ऑर्डर बनवाना है। किसके नाम से बनवाना है? संस्था प्रबंधक के नाम से, संस्था प्रबंधक के नाम से या पदेन अध्यक्ष के पद पर दे होगा, यह ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे देखिए, इसमें आगे क्या दे रखा है इन्होंने, आवेदन प्राप्ति की अंतिम तिथि दे रखी है इन्होंने उन्नीस छह दो हजार तेईस, यानी कि 19 जून 2023 तक ये आवेदन आपको शाम को पाँच बजे तक भेज देने हैं। और ये आवेदन आपको भेजने कैसे हैं ये मैं देर दिखा देता हूँ, इसमें लिखा हुआ है आवेदन आपको भेजना है, संबंधित पदाधिकारी को प्राप्त होने चाहिए। आवेदन प्रा-, प्राप्त की छाया प्रति को संबंधित जनपद के जिला विद्यालय निरीक्षक कार्यालय के ईमेल एड्रेस पर भी उक्त तिथि व समय तक प्रेषित किया जाना चाहिए। विलंब या अन्य कोई माध्यम से आवेदन प्राप्त नहीं किए जाएंगे, ठीक है। तो क्लियर कर दिया गया है कि भाई आपको आवेदन जो है वो किस तरीके से भेजना है। आगे और भी क्लियर है, इसमें नोट दे रखा है इन्होंने, आवेदन पत्र के साथ अभ्यर्थी अपने शैक्षिक योग्यता, सभी अंक पत्र, प्रमाण पत्र एवं आरक्षण के संबंध में प्रमाण पत्र की छाया, स्व प्रमाणित छाया प्रति, स्व प्रमाणित, अपने आप प्रमाणित करना है, अवश्य संलग्न कर लें। अभ्यर्थी के आवेदन पत्र निर्धारित प्रारूप पर रजिस्टर्ड डाक द्वारा विद्यालय में अंतिम तिथि तक अवश्य प्राप्त हो जाना चाहिए, तो आप स्पीड पोस्ट के जरिए भेजेंगे तथा उसकी छाया प्रतियों को संबंधित जनपद के जिला विद्यालय निरीक्षक के ईमेल एड्रेस दे रखा है या हापुड़ वाला, ठीक है, पर प्रेषित करना है। तो आपको रजिस्टर्ड डाक के द्वारा अपने जो सौ प्रमाणित यानी कि आपके सेल्फ अटेस्टेड जो फोटोकॉपी है उनको आपको भेज देना रजिस्टर्ड डाक के द्वारा, और उनको उनका स्कैन कराने के बाद उन स्कैन कॉपियों को जो नीचे ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, ये वाला ईमेल एड्रेस, इस ईमेल एड्रेस पर आपको भेज देना है तो जो अंतिम तिथि है उससे पहले पहले, ठीक है। प्रेषित किया जाना, विलंब से प्राप्त आवेदन पत्र विचार नहीं किया जाएगा। इसके अलावा नीचे की तरफ इन्होंने दे रखा है साक्षात्कार हेतु कोई यात्रा भत्ता नहीं होगा, यानी कि आपका जो यहाँ पर इंटरव्यू होगा उसमें कोई भी यात्रा भत्ता आपको दे नहीं होगा। आगे देखिए, अभ्यर्थी माध्यमिक शिक्षा परिषद की ऑफिशियल वेबसाइट दे रखी है एवं उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की ऑफिशियल वेबसाइट दे रखी है पर विज्ञापन के संबंध में विस्तृत दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं, वहां पर जाकर आप देख सकते हैं। नंबर नोट दो देखिए, यदि किसी भी स्तर पर अभ्यर्थी या फिर अभ्यर्थिनी द्वारा कोई वांछित या आवश्यक सूचना छिपाई जाती है, यानी कि गलत आपने भर दिया या उसका मिथ्या निरूपण किया जाता है, तो उसका अभ्यर्थन निरस्त कर दिया जाएगा तथा अभ्यर्थी के विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। अब देखिए, उन्होंने आवेदन का प्रारूप दे रखा है कि आपका जो फॉर्म है वो किस तरीके का होगा, फॉर्म आपको भरना कैसे। सबसे पहले राइट हैंड पर फ़ोटो स्वयं प्रमाणित, नया फ़ोटो खिंचाइए, उस पर अपने सिग्नेचर कीजिए और इस इस फॉर्म पर चिपका दीजिए, ठीक है। उसके बाद आवेदन पत्र का प्रारूप, संस्था, विद्यालय का नाम, अपने विद्यालय का नाम, जिस विद्यालय के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, आपको मैंने अभी दिखाया किस विद्यालय के लिए ये जगहें लिख ली। आवेदित पद का नाम, कौन से पद, उच्चतर, उच्चतर है, ठीक है, यहाँ पर दे रखा है उच्चतर माध्यमा विद्यालय का स्तर, ठीक है, उच्चतर उच्चतर माध्यमिक। इसके अलावा यहाँ पर लिख रखा है उत्तर माध्यमा, यहाँ पर, ठीक है, ये वाले के लिए निकली है ये जो आप, एक होता है पूर्व मध्यमा, इसके लिए जॉब नहीं निकली है, जॉब निकली है उत्तर मध्यमा के लिए। अभ्यर्थी का नाम नंबर तीन पर आप भर दीजिए, पिता या पति का नाम भरना है, माता का नाम भरना है, जन्म तिथि भरना है, श्रेणी भरना है, आप जनरल कैटेगरी में आते हैं, पिछड़ा वर्ग में आते हैं, अनुसूचित जाति में आते हैं, अनुसूचित जनजाति में आते हैं, रूप से कमजोर किसी में भी है वो वहां पर भर दीजिए, ठीक है। राष्ट्रीयता भर दीजिए नंबर आठ पर, भारतीय, और स्थायी पता आप अपना भर दीजिए, अस्थायी पता, पत्र व्यवहार का पता सही से भरिए, ईमेल आईडी जरूर भरिए, आधार नंबर जरूर भरिए, मोबाइल नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मोबाइल नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर भरिएगा। इसके अलावा आप अपना लिंग, जो भी आपका लिंग है वो भरिए, पुरुष या महिला, वैवाहिक स्थिति क्या है वो भरिए, परीक्षा शुल्क का विवरण लिखिए, अपना धनराशि लिखिए, ढाई सौ रुपये का बनवा रहे हैं, डेढ़ सौ रुपये का बनवा रहे हैं या सौ रुपये का बनवा रहे हैं, जिस कैटेगरी में उस कैटेगरी के हिसाब से अपना धनराशि का विवरण, बैंक ड्राफ्ट अथवा रेखांकित पोस्टल ऑर्डर का नंबर, जिला, ये सब जिला विद्यालय निरीक्षक के प्रयोग हेतु आवेदन द्वारा भरा जाएगा, ठीक है। इसके अलावा शैक्षिक योग्यता आपकी पूर्व मध्यमा यानी हाई स्कूल किस बोर्ड से किया है, इंटरमीडिएट किस बोर्ड से किया है, स्नातक, स्नातकोत्तर, बीएड और अन्य कोई है वो भी भर दीजिए। उत्तीर्ण वर्ष, विषय, पूर्णांक और प्राप्तांक और प्रतिशत, ये सब यहाँ पर भर देना है। इसके अलावा यहाँ पर आवेदक के हस्ताक्षर रहेंगे और पता रहेगा, नाम रहेगा, घोषणा पत्र, डिक्लेरेशन आपको भर देना है। उसके बाद नीचे की तरफ आवेदक के हस्ताक्षर, आपके सिग्नेचर, नाम, पता, जिला विद्यालय निरीक्षक हापुड़ के नाम से जाएगा। तारीख भर दीजिए, संलग्नों का विवरण, कितनी कॉपियां आपने इसमें लगाई हैं वो सब भर दीजिए और स्थान भर दीजिए, ठीक है। इस तरीके से आपको फॉर्म भरना है। अब बात आती है भाई शैक्षिक योग्यता क्या है, हमें कैसे पता चले कि भाई हमारी जो है शैक्षिक योग्यता क्या है और किस हिसाब से भर्ती का जो मेरिट है बनेगी। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा ये 24 जुलाई 2021 का एक नोटिफिकेशन है, एक शासनादेश है, ठीक है। ये प्रेषक हैं इसके आराधना शुक्ला, अपर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन की तरफ से ये सभी जिला अधिकारी को भेजा गया था और यहाँ पर कह दिया गया था कि भाई पूर्व मध्यमा स्तर पर अगर भर्तियाँ होती हैं तो बारह हजार रुपये मानदेय दिया जाएगा और उत्तर माध्यमा स्तर पर होती हैं तो पंद्रह हजार रुपये मानदेय दिया जाएगा। तो ये जो हापुड़ वाली भर्ती है ये उत्तर माध्यमा स्तर पर है, ठीक है, ध्यान रखिएगा।
इसको यहाँ पर इन्होंने दे रखा है कि भाई कौन समिति में रहने वाला है, समिति में कौन कौन रहेंगे जो भर्ती करेंगे, ठीक है, उसके बारे में दे रखा है। नीचे की तरफ़ जब आप आएँगे तो यहाँ पर और जानकारी दे रखी है, ये मैं शेयर कर दूँगा, आप लोग मुझसे ले लीजिएगा, मैं अपने फेसबुक पेज पर शेयर कर दूँगा। फेसबुक पेज का जो लिंक है दोस्तों वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने प्रोवाइड करा दिया, आप लोग लिंक पर क्लिक करके सीधे फेसबुक पर जाइए और उसको पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिएगा। 21 वर्ष आयु न्यूनतम जो अभी मैंने आपको बताई, पाँच विद्यालयों में आवेदन किया जा सकता है, क्लियर रखा है इन्होंने, लिख रखा है। दोस्तों इसमें जब आप नीचे की तरफ़ स्क्रॉल डाउन करते हुए आएँगे तो यहाँ पर क्लियर लिख दिया गया है कि भाई आपकी जो शैक्षिक पृष्ठभूमि है, यानी कि आपकी जो योग्यता है, आपने जो पढ़ाई की है, उसके आधार पर जो मेरिट बनेगी वो 120 नंबर आपको दे सकती है, यानी कि 120 नंबर के आपके मेरिट के आधार पर बनेंगे जो आपकी शैक्षिक योग्यता है, और 80 नंबर जो है आपके इंटरव्यू के आधार पर बनेंगे, यानी कि 200 नंबर के आधार पर ये मेरिट लिस्ट आपकी बननी है। और जब आप नीचे की तरफ़ आप आएँगे तो यहाँ पर आपको दे रखा है, पहला वाला जो दे रखा है वो पूर्व माध्यमा स्तर के लिए दे रखी है, कक्षा 9 से 10 वाले के लिए। लेकिन हम जो है वो देख रहे हैं इस वक्त हापुड़ में जो निकली है वो उत्तर माध्यमा स्तर के लिए निकली है, तो मेरिट किस आधार पर बनेगी ये देख लीजिए, शैक्षिक योग्यता क्या रहने वाली है। हाई स्कूल के लिए अगर आप फर्स्ट पास हुए हैं फर्स्ट श्रेणी में तो 10 नंबर, सेकंड आए हैं तो 5 और थर्ड आए हैं तो 2। इंटरमीडिएट में 16 नंबर मिलेंगे प्रथम आने वाले को, द्वितीय आने वाले को 8 नंबर और तृतीय आने वाले को 4 नंबर। स्नातक की बात करें 20 नंबर फर्स्ट वाले को, सेकंड वाले को 10 नंबर और थर्ड वाले को 5 नंबर मिलेंगे। स्नातकोत्तर की बात करें यानी कि पोस्ट ग्रेजुएशन की बात करें, फर्स्ट वाले को 24, सेकंड वाले को 12 और थर्ड वाले को अनार्य। और इसके अलावा प्रशिक्षित उपाधि या बीएड वाले को किस तरीके से है वो सिद्धांत के आधार पर, व्यवहार के आधार पर, थ्योरी और प्रैक्टिकल के आधार पर। थ्योरी में आप फर्स्ट आए हैं और प्रैक्टिकल में भी फर्स्ट हैं तो आपको 30 नंबर, थ्योरी में फर्स्ट हैं लेकिन प्रैक्टिकल में सेकंड है तो 24 नंबर, थ्योरी में सेकंड है और प्रैक्टिकल में फर्स्ट हैं तो आपको 20 नंबर, और दोनों में थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों में सेकंड आए हैं तो 16 नंबर दिए जाएँगे। इस तरीके से दे रखा है इन्होंने, ठीक है। नीचे की तरफ दे रखा है कि भाई वही सब कि आपको पंद्रह हजार रुपये मानदेय दिया जाएगा, और नीचे की तरफ ये सभी के नाम लिख दिए गए जिस इसको ये प्रति भेजी गई थी। तो इस तरीके से आप संस्कृत विद्यालयों में टीचर पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपके समझ में सब कुछ आ गया होगा, मैंने पूरे डिटेल से आपको समझा दिया। इसके बाद भी अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन चल रहा है तो मैं नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए, लिखिए और आगे ज़रूर लिखिएगा UP शिक्षक भर्ती 2023, जिससे कि आगे मुझे इस तरह की अपडेट देने में मदद मिलेगी। वीडियो पसंद आया दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, बहुत मेहनत लगती है इस तरह के वीडियो बनाने में, तो वीडियो को लाइक करके शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा लें ताकि फ्यूचर में हमारा हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। अपना ख्याल रखिए, परिवार का ख्याल रखिए, फिर मुलाकात होगी। Thank you.